So, Hello and Welcome Guys, तो कैसे आप सभी लोग and Welcome back to another video तो दोस्तो आज के सुड़ो में आप पर हम लोग बात करने वाले कि आप लोग को बहुत सारे प्रॉब्लम आ रहा है कि आप लोग फॉजी गेम को अपडेट नहीं कर पा रहा है तो कैसे अपडेट करना है, सब कुछ आप लोग को आज की सुड़ो में पता चलने वाला है So, यहाँ पर आप लोग के साथ ये भी प्रॉब्लम आ रहा है कि आप लोग में आप लोग को बहुत सारी दिक्कते आ रहे हैं किसी-किसी में आप पर प्ले नहीं हो रहा है मैं एक दिन तक पूरा लगा रहा है मैंने सारी को इससे कर डाली So, मैं आज आप लोग को भी यहाँ पर बताऊंगा कि क्या के आप लोग को यहाँ पर चेंजमेंट करना है और कैसे आप लोग को इसको सही करना है And हाँ, जिन-जिन लोगों ने अभी तक Discord सर्वर को जोईन नहीं किया है And वहाँ पर मैंने सबसे पहले Announcement कर दिया था यहाँ पर And बहुत सारी लोग को वहाँ पर बता था कि यहाँ पर क्या क्या आने वाला है 2-3 दिन पहले से ही यहाँ पर update के बारे मैं सारी information Discord सर्वर पर देता रहता हूं And यहाँ पर YouTube पे सबसे पहला वीडियो मेरा ही था यहाँ पर official notification भी नहीं है अधर Twitter में उससे पहले मेरा एक गंटे पहले वीडियो आ चुका था So अगर आप लोग ऐसी exclusive news जानना चाहते है For the game से related and अपना opinion वगरा share करना चाहते है And Discord सर्वर पर जॉइन नहीं हुए तो वहाँ पर भी आ जाईएगा आप लोग को बहुत कुछ वहाँ पर पता चल जाएगा तो यहाँ पर इसमें सबसे बड़ा problem यहार है कि आप लोग में कुछ इस टाइप का screens हो रहा है जिनके में पहले से ही आपर 4G का multiplayer पड़ा हुआ था तो वह लोग क्या करेंगे कि 4G का campaign mode था ना उसको सबसे पहले delete कर दीजेगो कि यहाँ पर मेरे में जैसे ही मैंने campaign mode delete किया था जब APK मुझे मिला था ता वो पाया था मैं पूरे एक दिन लगा रहा 2G data waste किया मैंने बार बार Google Drive से APK डाउनलोड किया लेकिन यहाँ पर मेरा APK not install दिखा रहा था तो आप लोग क्या करेंगे सबसे पहले तो यहाँ पर campaign mode को delete करने के बाद फिर से आप लोग जाए link पे लिंक को open करिए और देखिए वहाँ पर कि अब update दिखा रहा है कि नहीं दिखा रहा है और जिनके में भी तक update ही नहीं आया है तो वो थोड़ा wait करें उनका भी update हो जाएगा और वो लोग जाकर कि play store में नीचे की site देखें उनके में यहाँ पर 11 जुलाई last updated दिखा रहा होगा तो यहाँ पर वो लोग जाकर कि check करें और चेक करें कि यहाँ पर उनका updated कब दिखा रहा है और फिर यहाँ पर आकर कि जो link में देए description में उसको check करें और उससे खोल करके देखें जितने लोगों को पिछली बार early access मिला था तो उनको तो यहाँ पर update मिली जाएगा जिन्होंने पिछली बार के early access को download नहीं किया था या फिर वो किसी तरह से उसमें नहीं आये थे तो उनको size से इस बार वाला जो update है वो ना देखने के लिए मिले अगर किसी को मिला हूँ मेरी link से तो वहाँ पर comment box में बताए कि जिसने पहली बार download किया और उसको यहाँ पर जो game है उसमें install का option दिखा रहा हो तो आप लोग कमेंट में बताएगा अगर आपके यहाँ पर फॉजी का multiplayer वाला version पहले से install है तो आप लोग को update मिलेगा भले ही थोड़ा late मिले आज रात तक मिले लेकिन मिलेगा जरूर जिनका इस space वगएरा full दिखा रहा है तो जड़ा discord पे आ सकते हैं तो आज आईएगा मैं कोसिस करूँगा कि आप लोग कोई link वगएरा provide करवा सकूँ और एक और update आने वाला है बहुत ही जल्द अगस्त तक आप लोग समझ लीजे वो update आएगा तो आप लोग उसका wait करिएगा उसमें भी आप लोग को बहुत कुछ मिलेगा और यह पर मैं जैसी details मुझे मिलेंगी मैं आप लोग के साथ share करूँगा जिन जिन लोग के में जो problem आ रहे हो comment भी बताईएगा and discord and instagram पे भी मुझे बता सकते हैं सारी चीजों के link आप लोग को description box में मिल जाएगा so मैं मिलता हूँ आप लोगों से next video में